क्वेश्चन नंबर वन जिसमें हमने Quadratic Equation को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है और स्टैंडर्ड फॉर्म अगेन मैंने वैसे प्रीवियस वीडियो में बता दिया हुआ है, अगेन मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ। स्टैंडर्ड फॉर्म किसी भी इक्वेशन Quadratic Equation की ये होती है ए एक्स स्क्वायर, मीन पहले एक्स स्क्वायर वाली टर्म, then B x वाली टर्म्स आएंगी, then c constant is equal to zero होगा। और इसमें हमने ये भी पॉइंट आउट करना है कि हमारे पास जो स्टैंडर्ड फॉर्म में आ रही है Quadratic Equation है वो प्योर है या नहीं है। मीन्स अगर ये वाली टर्म नहीं होगी, b is equal to zero होगा, मीन ये टर्म ख़त्म हो जाएगी, तो हमारे पास जो Quadratic Equation होगी वो प्योर फॉर्म होगी Quadratic Equation की। तो हमने ये भी फाइंड आउट करना है कि हमारे पास ये जो Quadratic Equation है आया कि वो Quadratic Equation है या प्योर Quadratic Equation है। तो यहाँ आप देखें कि x और x प्लस वन का हम एलसीएम लें, x और x प्लस वन को ये डिनोमिनेटर में है तो इसका एलसीएम भी x into x plus one आ जाता है। तो मैंने हर टर्म को x over x plus one को भी x into x plus one से मल्टीप्लाई कर दिया है और x plus one over x को भी x into x plus one से मल्टीप्लाई कर दिया और इस साइड पे सिक्स को भी मैंने x into x plus one से मल्टीप्लाई कर दिया। तो यहाँ आप देखें ये x प्लस वन और ये x प्लस वन कैंसिल हो जाएंगे, ये तो हमारे पास ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर और प्लस ये इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ भी हमारे पास ये x और ये x कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो x प्लस वन और x प्लस वन को मल्टीप्लाई हम करेंगे। पहले x को हमने x से मल्टीप्लाई किया, x स्क्वायर, x को x से वन से किया तो x, और फिर वन को x से किया तो x, वन को वन से कर दिया तो वन, और इधर सिक्स एक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया तो six x square plus six x आ गया। अब एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर को ऐड किया तो टू एक्स स्क्वायर आ गया। ये हमारे पास दोनों ऐड हो रहे हैं तो प्लस टू एक्स हो जाएगा, ये सिक्स एक्स स्क्वायर इस साइड पे आके माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और ये सिक्स एक्स प्लस में है तो ये भी इधर आके माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा और ये plus one as it is. अब सिक्स एक्स स्क्वायर में से टू एक्स स्क्वायर माइनस किया तो minus four x square, six x में से टू एक्स माइनस किया तो minus four x plus one is equal to zero. तो ये हमारे पास माइनस, हम इनके साइन चेंज कर देंगे, ये माइनस प्लस में, ये माइनस प्लस में और ये प्लस माइनस में, और इस साइड पे भी साइन चेंज होंगे, लेकिन ज़ीरो क्योंकि न्यूट्रल होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव नहीं होता, तो इसलिए इसको माइनस से मल्टीप्लाई करें या प्लस से, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। ओके, अब हम पार्ट नंबर फोर करते हैं। पार्ट नंबर फोर में हमें तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म हमारे पास आ गई है Quadratic Equation के। पार्ट नंबर फोर में हमें x plus four over x minus two minus x minus two over x plus four. तो यहाँ आप देखें डिनोमिनेटर में x और x माइनस टू है, तो इन दोनों एक्सप्रेशंस के साथ मैंने हर टर्म को मल्टीप्लाई कर दिया। मैंने x plus four over x minus two को मल्टीप्लाई कर दिया मैंने x into x minus two के साथ। ऐसे ही x minus two over two को भी मैंने मल्टीप्लाई कर दिया x into x minus two के साथ।
और प्लस फोर को भी मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, x into x minus two is equal to zero आ गया। अब इसमें से आप देखें कि ये एक्स माइनस टू और ये एक्स माइनस टू कट हो जाते हैं और एक्स को इससे मल्टीप्लाई करें, एक्स स्क्वायर और एक्स को फोर से मल्टीप्लाई करें तो फोर एक्स आ जाता है। अब यहाँ पे एक्स और एक्स कैंसिल हो जाते हैं, एक्स को एक्स से करें तो एक्स स्क्वायर, एक्स को माइनस टू से करें तो minus two x, minus two को एक्स से करें तो minus two x, minus two को टू से करें, माइनस टू से करें तो प्लस फोर आ जाता है। और स्टार्टिंग में माइनस है चूँकि तो इन सब की वैल्यू चेंज होनी है तो इसलिए मैंने ब्रैकेट पुट कर दी। प्लस फोर एक्स को एक्स से किया फोर एक्स स्क्वायर, फोर को टू से किया तो eight x is equal to zero आ गया। अब x square plus four x minus x square minus minus plus two x minus minus plus two x plus minus four minus four x square minus eight x. अब हम इसको फोर एक्स स्क्वायर ये दोनों आपस में ये प्लस माइनस के एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गए तो हमारे पास ये बच गया फोर एक्स स्क्वायर, तो वो हमने लिख लिया। देन हमारे पास ये एट एक्स और ये देखें प्लस फोर है प्लस टू प्लस टू, ये क्योंकि लाइक टर्म्स हैं मीन्स एक्स वाली ही हैं तो फोर टू सिक्स और टू एट और दोनों सब के साथ एडिशन है तो ऐड हो जाएंगे और माइनस एट एक्स आ जाएगा। अब आती है कॉन्स्टेंट की बारी जो कि minus four is equal to zero. अब प्लस माइनस माइनस हो।